Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आपके 27 सितंबर के शिफ्ट 2 के MCQs of biology. Yes everybody, तो बहुत सारे बच्चे जो हमारी चैनल से ऑलरेडी काफी समय से जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि MHTCET 2022 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनकी हम पूरी सीईटी की तैयारी करवा रहे हैं। पूरा बायोलॉजी का वन शॉट वीडियो जो है वो इस एक सिंगल वीडियो में दिया गया है। All 15 chapters are given in this video, तो आप इस एक सिंगल वीडियो से पूरे 15 चैप्टर्स रिवाइज कर सकते हो। और इस एक वीडियो में आपको फिजिक्स के सारे के सारे स्टार्टिंग के 8 चैप्टर्स दिए गए हैं क्लास ट्वेल्थ के। तो ये दोनों वीडियो रिवाइज करोगे तो आपका बायो का पूरा रिवीजन हो जाएगा और फिजिक्स का हाफ रिवीजन हो जाएगा। इसके अलावा बाकी का रिवीजन करने के लिए फिजिक्स का आप ये प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, यहाँ पर आपको बाकी के चैप्टर्स मिल जाएंगे। इस प्लेलिस्ट में आपको बायो के इंडिविजुअल चैप्टर्स मिल जाएंगे और सुपर रिवीजन सीरीज में आपको कंबाइंड चैप्टर्स मिल जाएंगे। जैसे रिवीजन करना है करो, बस रिवीजन करना स्टार्ट करो। जिन बच्चों को नहीं पता उन बच्चों को मैं बता देती हूँ कि हमने shift wise MCQ practice solve करवाना स्टार्ट की है। शिफ्ट वाइज पीवाईक्यू एमसीक्यू क्या होता है मैम? लास्ट ईयर 2021 में जो सीईटी एग्जाम हुआ था तो उस एग्जाम में अलग अलग शिफ्ट्स हुई थी और उन शिफ्ट के अकॉर्डिंग जितने भी पेपर्स या क्वेश्चंस अवेलेबल हुए स्कोर बूस्टर से, वही क्वेश्चंस हम आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं। अब बच्चे पूछते हैं, कुछ ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अब भी अब भी सीईटी की पढ़ाई करना स्टार्ट की है तो उनको क्या करना चाहिए? तो उन बच्चों को मैं एक ही चीज रेकमेंड करूंगी कि आप हर एक चैप्टर का वन शॉट देखो और एमसीक्यू प्रैक्टिस करो, और अगर आपके वीआईपी टाइम से आपको टाइम मिले तो थियोरी रीड करो, जितना हो सके थोड़ा तो, थोड़ा ही सही लेकिन रीडिंग करो। ओके, सो वन शॉट देखो, एमसीक्यू सॉल्व करो, because I always say something is better than nothing. आप अगर ऐसा पूछोगे मैम इतना करने से कितना मार्क्स आएगा, हम पास हो जाएंगे क्या, हम क्वालिफाई हो जाएंगे, तो मैं उसकी गारंटी नहीं दे सकती, लेकिन मैं इतना बोल सकती हूँ कि something is always better than nothing. कुछ नहीं करने से अच्छा है कि कुछ तो करो, ताकि दिमाग को तसल्ली रहे कि मैंने कुछ तो किया, ऐसे खाली बैठ के अपने आप को बहुत बड़ा तोप नहीं गाड़ा मैंने। तो अगर आप अभी भी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर रहे हो या अभी भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर रहे हो, you still have one and half month in your hand, तो आप अभी भी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर सकते हो। वन शॉट वीडियोस देखो, एमसीक्यू सॉल्व करो, जितने भी एमसीक्यूज है ये देखो बायोलॉजी के यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज डिटेल एमसीक्यूज मिलेंगे, फिजिक्स के काफी सारे एमसीक्यूज यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हम अलग अलग शिफ्ट के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं, तो बायो के 600 क्वेश्चन, फिजिक्स के 800 क्वेश्चन, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिस हो जाएंगे। इतना आप करके जाते हो तो मैं ऐसा एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि आपका 50 परसेंटाइल के ऊपर ही मार्क्स आएगा, जो कि एक प्राइवेट कॉलेज के लिए सफिशिएंट परसेंटाइल होता है, ठीक है, क्योंकि एक महीने में पढ़ के इतना ही मिलेगा, जितना मेहनत करोगे उतना ही मिलेगा। तुम एक दिन पहले पढ़ाई करोगे तो तुमको 100 परसेंटाइल नहीं आने वाला है, let's face it, okay. हाँ, अगर कुछ तुम जादू मंत्र जानते हो तो then that is a different thing, otherwise please पढ़ना स्टार्ट करो, you still have a chance, लेकिन खाली मत बैठो। This is my only message. So let's start with our today session. All the best everybody. आज मैं आपको कराने वाली हूँ कौन से एमसीक्यूज, 27 सितंबर के शिफ्ट 2 के 50 MCQ. So are you all ready for today's session? चलो all the best, let's start the session. Okay, ये रहा आपका पहला question. Electrons entering in electron transport system inside mitochondria are made available by dash. Energy rich molecules produced during Krebs cycle are dash. Okay, तो जो इलेक्ट्रॉन्स आपके माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर करते हैं वो किसके मदद से अंदर जाते हैं? देखो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाने के लिए वी नीड एनर्जी, करेक्ट? और energy molecules produce during Krebs cycle are, Krebs cycle में ऐसे कौन से मॉलिक्यूल है जिनसे हमको एनर्जी मिलती है? अब इधर पे आपको बहुत सारे बहुत कॉमन वर्ड्स दिख रहे हैं, एक है एनएडीएच और एक है एफएडीएच। तो मैं आपको बता दूं कि NADH2, एक NADH2 से आपको 2.5 एटीपी मॉलिक्यूल्स मिलता है, जिसको ऑन एन एवरेज हम 3 काउंट करते हैं, 3 एटीपी मॉलिक्यूल्स। और एक FADH2 से आपको 1.5 एटीपी मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, जिसको ऑन एन एवरेज हम 2 एटीपी मॉलिक्यूल काउंट करते हैं। सो, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाने के लिए हमको जो एनर्जी चाहिए वो भी हमको एनएडीएच से मिलती है। और क्रेब्स साइकिल खत्म होने के बाद हमको बहुत सारे एफएडीएच और एनएडीएच मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, सो ये भी हमको एनर्जी देते हैं। तो ये देखो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाना है तो भी हमको इधर पे एनर्जी प्रोड्यूस करनी पड़ रही है, सॉरी यहाँ पे हमको एनर्जी मिल रही है। ओके, एनर्जी की मदद से हम माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जा रहे हैं। उसके अलावा क्रेब्स साइकिल में देखो क्या क्या फॉर्म हो रहा है, इधर एनएडीएच फॉर्म हो रहा है, इधर एनएडीएच फॉर्म हो रहा है, इधर एनएडीएच फॉर्म हो रहा है, इधर एफएडीएच फॉर्म हो रहा है। तो क्रेब्स साइकिल में भी बहुत सारे एनर्जी मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो रहे हैं। So option number A is the right answer. Let's move on to the next question. Here is your next question. Which of the following is an example of complete sex linkage? Sex linkage मतलब क्या होता है? आपके सेक्स क्रोमोसोम पे जो जीन होती हैं, आपके सेक्स क्रोमोसोम पे जो जीन होती हैं वो जीन्स इतनी टाइटली अटैच्ड होती है, ये अपना नॉन होमोलोगस रीजन है, तो नॉन होमोलोगस रीजन की जीन्स, समझो यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे ए है, तो ये दोनों जीन्स इतनी टाइटली अटैच्ड होती है कि ये एज इट इज अपने ऑफस्प्रिंग में पास होती है। तो इसमें से कौन सा डिसऑर्डर सेक्स लिंकेज का एग्जाम्पल है? इश्थियोसिस, नेफ्राइटिस, रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा या टोटल कलर ब्लाइंडनेस। तो आंसर है ichthyosis. Ichthyosis is nothing but your holandric gene का डिसऑर्डर, यानी कि ये वाई क्रोमोसोम पे पाया जाता है। Yes, so this is an example of complete sex linkage. Okay, ये देखो इधर दिया है कंप्लीट सेक्स लिंकेज का एग्जांपल क्या क्या दिया है इधर पे। See, red and green colour blindness होता है, इश्थियोसिस होता है, हाइपरट्रिकोसिस होता है। कहीं पे भी आपको ये तीन ऑप्शंस नहीं दिखाई दे रहे हैं। Yes everybody, so option number D is the right answer. तो एग्जाम्पल्स बच्चों, थियोरी में से अंधे के जैसा थियोरी मत रीड करो, हर एक पर्टिकुलर एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए तो ही आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे। Next question, Akash went on a field visit and collected some flowers like rice, corn, Potamogeton, Helocharis, Salvia and Kigelia.
How many anopheles flowers did he collect? Okay, अभी कोई स्टूडेंट है वो फील्ड ट्रिप पे गया, उसने बहुत सारे फ्लावर्स कलेक्ट किए, तो उसमें से कितने फ्लावर्स विंड पॉलिनेशन करते हैं? एनिमोफिलस मतलब क्या होता है? विंड पॉलिनेशन। तो हमको पता है राइस, कॉर्न ये सारे कैश क्रॉप्स हैं, तो ये विंड पॉलिनेशन करते हैं। किगेलिया बैट पॉलिनेशन दिखाता है, सेल्विया में इंसेक्ट पॉलिनेशन होता है, और हेलोगैरिस में भी आपका पोटामोगेटॉन एंड हेलोगैरिस, ये दोनों भी क्या है हमारे विंड पॉलिनेशन का एग्जाम्पल है। ये देखो आपको ये टेबल मैंने दिया था, याद है सबको? यस, वन शॉट की वीडियो में हमने ये रिवाइज किया था। ये देखो राइस और कॉर्न विंड पॉलिनेशन कर रहा है, उसके अलावा पोटामोगेटॉन एंड हेलोगैरिस ये भी आपका एनोमोफिलस है, बस पानी के अंदर विंड पॉलिनेशन हो रहा है, बट है तो ये एनोमोफिलस। तो फोर, टोटल फोर एग्जाम्पल्स हमको विंड पॉलिनेशन के दिख रहे हैं, बाकी सेल्विया इंसेक्ट है, किगेलिया बैट पॉलिनेशन है। ठीक है, next question, in R DNA technology, this is R DNA यानी recombinant DNA technology, transgenic plants are prepared by using TI plasmid of dash. हमने क्या पढ़ा था, टीआई प्लास्मिड हमको कौन से पर्टिकुलर, अ, वे, ये वेक्टर से दिख-, देखने को मिलता है? यस, बैसिलस थुरिंजिनेसिस के पास क्राई जीन है, ई कोलाई के पास क्या होता है, P B R three two two वाला वेक्टर होता है, प्लास्मिड वेक्टर होता है। राइजोबियम फेसियोली के पास टीआई प्लास्मिड नहीं होता, इसके पास राइजोबियम जीन्स, नॉड जीन्स होते हैं, नॉड और निफ जीन्स। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस के पास टीआई प्लास्मिड होता है, जो tumour disease, tumour inducing plasmid है, जो ट्यूमर्स कॉज करता है। तो आर डीएनए टेक्नोलॉजी में अगर हम टीआई प्लास्मिड यूज करें, मतलब ये हमने कौन से सॉइल बैक्टीरिया से लिया है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस से। Next question, two different amino acids are never encoded by the same codon. मतलब समझो ऐसा अपना एक कोडॉन है, this is our start codon, इससे मिथियोनिन बनता है। तो एक कोडॉन से अगर कोई एक अमीनो एसिड बन रहा है तो इससे कभी दूसरा अमीनो एसिड बनेगा क्या? नेवर। एक कोडॉन से एक ही अमीनो एसिड बनता है। इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? यस, नॉन एम्बिगस नेचर। इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? नॉन एम्बिगस नेचर, यानी एक कोडॉन एक ही अमीनो एसिड बनाएगा, वो लॉयल है, वो कभी दूसरा अमीनो एसिड नहीं बनाएगा। मैंने पार्ले जी बिस्किट का एग्जाम्पल दिया था आपको कि आपको एक दुकान में पार्ले जी बिस्किट नहीं मिली तो आप दूसरे दुकान से जाके लेके आ जाओगे, आपको पार्ले जी बिस्किट खानी है, तो इसको बोलते हैं डीजेनरेसी, मतलब एक दुकान में नहीं मिली तो हम दूसरी दुकान में चले गए, ठीक है। लेकिन ये वाले दुकान वाले जो अंकल है ये सिर्फ पार्ले जी बिस्किट ही बेचेंगे, तो जब इनके पास स्टॉक वापस आएगा तब ये वापस पार्ले जी बिस्किट बेचेंगे, तब तक ये अपनी दुकान बंद रखेंगे, क्योंकि ये अंकल लॉयल है, ये एक ही ब्रांड को प्रमोट करेंगे। ओके, इसको बोलते हैं नॉन एम्बिगस। ओके, यानी कपल्स में एक ही रिलेशनशिप आपका लाइफ टाइम तक रहता है, तो that is known as non ambiguous nature. Next question, the generative cell in pollen grain divides to form how many nuclei. Okay, हमने क्या पढ़ा है, हमारे पास पोलन ग्रेन होता है, ये अपना न्यूक्लियस है, ठीक है, इसमें फर्स्ट माइटोसिस होता है, तो आपको मिलता है एक वेजिटेटिव सेल, एक जनरेटिव सेल। तो अब ये जो आपका जनरेटिव सेल है, it divides to form how many nuclei. ये जनरेटिव सेल कितने न्यूक्लियाई बनाता है खुद को डिवाइड करके? ये दो न्यूक्लियाई बनाएगा ना, मतलब ये वेजिटेटिव सेल खत्म हो जाता है, वेजिटेटिव सेल का ट्यूब न्यूक्लियस वैसा ही बचता है, ठीक है। और ये जो जनरेटिव सेल है, ये जनरेटिव सेल सेकेंड माइटोसिस करता है और ये ऐसे दो मेल गैमेट्स बना लेता है। तो it divides to form two nuclei which are haploid in nature. Yes everybody. Next question, ये देखो जनरेटिव सेल से आपको दो न्यूक्लियाई मिल रहा है, ठीक है। Next question, which one of the following is not correct with respect to medical termination of pregnancy, यानी कि abortion, MTP. It is safe if done after 30 weeks of pregnancy. बाप रे, 30 वीक्स मतलब कितने महीने हो गए? 4 6 24, 4 7 28, मतलब सातवें आठवें महीने में प्रेगनेंसी सेफ होती है क्या अबॉर्शन कराना? नो। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज फॉल्स, आपको फॉल्स स्टेटमेंट ढूंढना है। It is an intentional termination of pregnancy, true, हम जानबूझ के बच्चा अबॉर्ट करते हैं, that is true. Medical termination of pregnancy में कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो। It is essential in case of defective foetus, yes, foetus का डेवलपमेंट नहीं है तो हम अबॉर्शन कर सकते हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने ये 1970 एक्ट, 1971 में ये एक्ट लीगलाइज कर दिया था। So only option number A is the wrong statement. Next question, enterogastrone hormone plays vital role in, entero यानी कि इंटेस्टाइन, गैस्ट्रोन यानी कि गैस्ट्रिक जूस, तो ये किसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? इसका पैनक्रियाटिक जूस और गॉल ब्लैडर से कुछ लेना देना नहीं है। ये ये गैस्ट्रिक ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा या इनहिबिट करेगा? क्या करेगा ये? It inhibit secretion of gastric juice, जो कि हम फास्टिंग वाले कंडीशन में देखते हैं। फास्ट जब हम उपवास रखते हैं तो हमारे बॉडी में जीन्स एंजाइम्स नहीं बनते, जिससे हमारी बॉडी में एसिडिटी की कंडीशन अवॉइड होती है। Next question, funnel like structures of nephridia that connect to body cavity are called as what? ये आपके class 11th excretion and osmoregulation वाले चैप्टर में से है। मैंने आपको बहुत बार बोला है एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें से 4 से 5 एमसीक्यू आते हैं। Okay, so funnel like structures of nephridia ये हमको कहाँ पर देखने को मिलते हैं? ये हमको देखने को मिलते हैं नेफ्रोस्टोम्स में। ये देखो मेटानेफ्रीडिया वाले पार्ट में हमको ये थियोरी में दिया गया है। The funnel like structures called nephrostomes are found in body cavity. Yes, next question. If 10 pink flowered plants of Mirabilis jalapa are crossed with another 10 pink flowered plants, अब तक आपको याद हो जाना चाहिए पिंक यानी नियो मेंडलिज्म, और नियो मेंडलिज्म का कौन सा एग्जाम्पल है? ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस का एग्जाम्पल है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में हमने क्या देखा था कि आप रेड और व्हाइट को मिक्स करते हो तो आपको पिंक फ्लावर मिलता है। फिर जब आप पिंक को पिंक के साथ सेल्फिंग करोगे तो आपको one is to two is to one का रेशियो देखने मिलेगा। यानी कि कुछ फ्लावर, समझो आपने टेन ये वाले पिंक लिए, टेन ये वाले पिंक लिए, ठीक है, तो आपको one is to two is to one का रेशियो देखने मिला। यानी कि आपको कितने ऑफस्प्रिंग्स मिल रहे हैं इधर पे, यहाँ पर ये वाले रेड मिलेंगे, ये वाले पिंक मिलेंगे और ये वाले व्हाइट मिलेंगे। सो आंसर क्या आएगा इधर पे, 25% आपको पिंक रेड मिलेंगे, 25% आपको व्हाइट मिलेंगे। ये देखो सो आपने जितने भी फ्लावर्स लिए हैं of the same genus and species, what will be the percentage of white flowered? देखो तीन ऑफस्प्रिंग्स मिल रहे हैं ना, तो ये डबल है यानी कि 50%, ये 25%, ये 25%, तो व्हाइट का परसेंटेज कितना है 25%। सिंपल सा कैलकुलेशन है, मिराबिलिस जलापा इनकम्प्लीट डोमिनेंस वाला एग्जाम्पल है, ठीक है। Next question, in an ovule dash is haploid. ये हमारा एम्ब्रियो सैक है, ठीक है, ये हमारा सो कॉल्ड ओव्यूल है। तो इसके अंदर यहाँ पे सिनर्जिड्स होते हैं, यहाँ पे एग सेल होता है, यहाँ पे तीन एंटीपोडल सेल होते हैं, यहाँ पे अपना सेकेंडरी न्यूक्लियस होता है। तो विच सेल इज हेप्लॉइड? अपना फ्यूनिकुलस ये डिप्लॉइड होता है, ठीक है। Antipodal cell is haploid. Integuments मतलब बाहर की लेयर, ये डिप्लॉइड होती है। न्यूसेलस डिप्लॉइड होते हैं, ये मेगास्पोर मदर सेल बनाते हैं। तो option number B is the right answer. Only antipodal cells, synergid, egg cell is haploid. तो इधर सिर्फ एंटीपोडल सेल ऑप्शन दिया है। Next question, which one of the following can be treated by macrophage activating factor? कौन सा पर्टिकुलर डिसऑर्डर इसमें से हम मैक्रोफाज की मदद से क्लीन कर सकते हैं? देखो हीमोफीलिया ए और हीमोफीलिया बी ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, यानी कि ये हमारा क्रोमोसोमल डिफेक्ट है। एस्थमा ये एक लंग डिसऑर्डर है, ठीक है, जो कि एल्वियोलाई डैमेज होने की वजह से होता है। बट कैंसर क्या है? It is nothing but abnormal growth of cells, और इसको हम स्टॉप कर सकते हैं with the help of macrophages. तो option number B is the right answer. Okay, next question, match developmental stages of human beings in column 1 with days required after fertilization in column 2. So select the correct answer from the options given below. Formation of morula, देखो याद करो रिप्रोडक्टिव सिस्टम याद करो, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ऐसा कुछ हमने फेलोपियन ट्यूब का स्ट्रक्चर याद किया था। यहाँ पे अपना जाइगोट बना है, फिर ये जाइगोट में क्लीवेज होगा तो दो ब्लास्टोमियर्स बनेंगे, फिर चार ब्लास्टोमियर्स बनेंगे, फिर उसके बाद आठ ब्लास्टोमियर्स देखने को मिलेंगे। यस एवरीबडी, तो इसको बोलेंगे मोर्यूला। सो मोर्यूला कौन से डे पे फॉर्म होता है, ब्लास्टुलेशन कब होता है, इम्प्लांटेशन कब होता है, तो ये सारे स्टेजेस आपको इस डायग्राम में दिए गए। If you don't remember let me show you the diagram. ये देखो मोर्यूला कब बन रहा है आपका, it is forming near day 4, और आपका कंप्लीट इम्प्लांटेशन कब हो रहा है, 8 और 9 के बीच में, और गैस्ट्रुलेशन कब स्टार्ट हो जाता है, डे 8 में। सो ये देखो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है ये मैच कर रहा है। यस, कंप्लीट इम्प्लांटेशन के पहले, यानी कि पूरा इम्प्लांटेशन होने से पहले आपका गैस्ट्रुलेशन स्टार्ट हो जाता है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी बिगिनिंग, हाँ यस दिस इज करेक्ट। चलो next question, the dash is not an organ included in lymphatic system. Lymphatic system मतलब क्या होता है, जहां पे आपके लिम्फोसाइट्स बनते हैं। तो कौन से ऑर्गन में हमको लिम्फोसाइट्स देखने को नहीं मिलते? यस, थाइमस ग्लैंड में बनते हैं लिम्फोसाइट्स। ये यहाँ पे तो अपना बी सेल्स मेच्योर होता है, टॉन्सिल्स भी अपना लिम्फेटिक ऑर्गन है, स्प्लीन भी अपना लिम्फेटिक ऑर्गन है। लिवर में लिम्फोसाइट्स बनते हैं क्या? नहीं, लिवर में आरबीसी बनते हैं, लिवर एरिथ्रोपोइसिस करता है। So option number D is odd one out. So option number D is the right answer. Next question.
Match the following organism given in column 1 with the means adopted to overcome the period of unfavourable conditions given in column 2। Okay, तो आपको यहाँ पे ये चैप्टर नंबर 13 का क्वेश्चन है बच्चा। कुछ एनिमल्स दिए हैं और वो कौन सा अडेप्टेशन करते हैं वो बताया है। तो बर्ड्स क्या करते हैं, जब अनफेवरेबल कंडीशन आता है तो वो माइग्रेशन करते हैं। सीड्स क्या करती हैं, वो डॉर्मेंसी करती हैं। पोलार बेयर क्या करते हैं, वो ठंडी स्नो के टाइम पे अपने अपने गुफा में छुप जाते हैं। और स्नेल्स क्या करते हैं, एस्टिवेशन करते हैं। तो option number C is the right answer. देखो बर्ड्स क्या कर रहे हैं, माइग्रेशन कर रहे हैं, सीड डॉर्मेंसी कर रही है, पोलार बेयर हाइबरनेशन कर रहे हैं। ये सब हमने एग्जाम्पल्स देखा था। ये देखो हाइबरनेशन और एस्टिवेशन का example. Next question, find the correct sequence in the steps of sewage treatment. Sewage treatment के लिए हम क्या करते हैं, पहले स्क्रीनिंग करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी और डी में से राइट आंसर आएगा। ओके, सो ए और सी तो पहले ही रिजेक्ट हो गया। स्क्रीनिंग करने के बाद हम बड़ा बड़ा कचरा लेते हैं, ओके, और वो निकाल देते हैं। अब उसके बाद जो पानी रहता है उस पानी को हम सेडिमेंट होने देते हैं, यानी कि नीचे मिट्टी को जमने देते हैं, और फिर मिट्टी पूरी जमा हो जाती है। उसके बाद हम उसमें ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं, उसका बीओडी इंक्रीज करते हैं, फिर उसमें जो फ्लॉक जमा होता है उस फ्लॉक को हम सेटलिंग टैंक में डालते हैं। तो डी वाले में ये वाला सीक्वेंस पलट दिया था, इसीलिए this is wrong and only option number B is right. Yes, screening के बाद आपका आता है यहाँ पे सेडिमेंटेशन टैंक, फिर उसके बाद आता है एरेशन टैंक, फिर उसके बाद आता है आपका settling tank. Okay, next question, cardiac activity decreases in the following conditions except. कौन से कंडीशन में आपका कार्डियक एक्टिविटी डिक्रीज नहीं होगा? देखो हाइपोक्सिया यानी कि ऑक्सीजन लेवल डाउन होना, तो इसमें आपका कार्डियक एक्टिविटी डिक्रीज हो जाता है। सोडियम और पोटेशियम लेवल इंक्रीज होते हैं तो इसमें भी आपका कार्डियक एक्टिविटी डिक्रीज होता है। एसिडोसिस में भी आपका कार्डियक एक्टिविटी डिक्रीज होता है क्योंकि पीएच डिक्रीज हो जाता है, एसिडिक कंडीशन हो जाती है। लेकिन एपिनेफ्रिन क्या है, this is our excitement hormone, यानी कि एड्रेनलिन, और एड्रेनलिन की वजह से तो बॉडी एक्साइट होती है ना कि slow. So cardiac activity increases in epinephrine. So option number C is the odd one out. Next question, the compound ergosterol is nothing but what? ये आपके क्लास ट्वेल्थ चैप्टर इलेवन का क्वेश्चन है। अलग अलग विटामिन्स के बारे में हमने पढ़ा है, organic acid and vitamins, class twelfth eleven chapter enhancement of food production. Provitamin A is nothing but it is a type of retinol and provitamin D is nothing but it is a ergosterol. ये देखो इधर पे दिया है आपका प्रोविटामिन डी इज अर्गोस्टेरॉल जो बोन्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है, and beta carotene is provitamin A which is important for your vision. Okay, next question, given below are two statements. In root hair outer membrane is composed of chitin. देखो आपका जो चैप्टर नंबर सिक्स है ना, इसमें से ऐसा क्वेश्चन आएगा ही आएगा, मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, उसके मेम्ब्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो जो हमारी सेल मेम्ब्रेन है सॉरी सेल वॉल है उसकी आउटर वॉल किससे बनी है? काइटिन से, and inner membrane is made up of cellulose. कौन सा राइट है और कौन सा फॉल्स स्टेटमेंट है, इतनी बार हम कर चुके हैं। First statement is incorrect but second statement is correct, क्योंकि अपना जो रूट हेयर है उसका outer layer is made up of pectin and inner layer is made up of cellulose. तो इधर काइटिन नहीं आएगा, इधर पे क्या आएगा? Pectin. Okay, next question, select the incorrect statements with respect to glomerulus. Glomerulus के बारे में आपको रॉन्ग स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है, ठीक है। ये अपना बोमेन्स कैप्सूल है, ओके, और ये अपना ग्लोमेरुलस है। Okay, so it is a bunch of several nerves. No, ये नर्व्स नहीं है, ये ब्लड वेसल है। So first statement is wrong. It is formed from a terminal branch of renal vein. No, ये रीनल वेन से नहीं बना है, रीनल आर्टरी से बना है। So this is also wrong. Diameter of afferent arteriole is greater than efferent arteriole. This is right. Hydrostatic pressure is developed in glomerulus. No, hydrostatic pressure is developed in Bowman's capsule. High hydrostatic pressure is important for augmentation to take place. Augmentation नहीं होगा, ऑगमेंटेशन आपका आगे जाके नेफ्रॉन के ट्यूब में होता है, ग्लोमेरुलस में नहीं होता। सो इसका सॉरी यस हाँ, so this is wrong and this is right. High hydrostatic pressure takes place in glomerulus, जिसके वजह से फिल्ट्रेशन होता है और जिसके वजह से आगे जाके आपका अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस होता है। So option D is right but option E is wrong. Okay, so A is the correct answer. आपको रॉन्ग स्टेटमेंट्स फाइंड आउट करने बोले थे। Next question, okay, connecting link between glycolysis and TCA cycle is known as what? देखो हमने पढ़ा था ना ग्लाइकोलिसिस में जो अपना three carbon compound pyruvic acid बनता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाने से पहले, ये अपना माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया का इनर मेम्ब्रेन है, तो यहाँ पे बीच में कुछ तो रिएक्शन होता है जहाँ पे आपका थ्री कार्बन कंपाउंड टू कार्बन में कन्वर्ट होता है। तो इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम? Connecting link. And connecting link में क्या बनता है आपका? एसिटाइल कोएंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो ये आपका कनेक्टिंग लिंक वाला रिएक्शन है। Next question, okay, so loss of biodiversity in any area can lead to the following except. अगर किसी भी पर्टिकुलर एरिया में कोई स्पीशीज गायब हो जाती है, एक्सटिंक्ट हो जाती है, तो उसके वजह से कौन से कौन से कॉजेज होते हैं और कौन सा नहीं होता है, कौन सा चेंज हमको देखने को नहीं मिलता है, वो पूछा गया है। तो अगर बायोडाइवर्सिटी गायब हो गई तो उसके वजह से डिजीज साइकिल चेंज हो जाएगी क्योंकि ऑर्गेनिजम्स का न्यूट्रिएंट साइकिल बदल जाएगा। प्लांट प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन हो जाएगी, करेक्ट, क्योंकि स्पीशीज ही नहीं है। फ्लड आने के भी चांसेस हैं, बट क्रॉप की डाइवर्सिटी देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि स्पीशीज ही गायब हो गई है तो डाइवर्सिटी कहाँ से देखने को मिलेगी भैया। So option number B is the right answer. Next question, in angiosperms embryonal initial undergoes. Okay, हम प्लांट्स की बात कर रहे हैं। सो, हमने क्या देखा है कि यहाँ पे ये जो एग सेल है और ये जो मेल गैमेट है ये मिलके क्या बनाता है, जाइगोट बनाता है। तो ये अपना जाइगोट बन गया, ठीक है। अब ये जाइगोट जब फर्स्ट सेल डिवीजन करता है तो प्रो एम्ब्रियो बनता है, मतलब यहाँ पे एक सेल बनता है, यहाँ पे एक सेल बनता है। इसको बोलते हैं टर्मिनल सेल, जिसको हम एम्ब्रियोनल इनिशियल बोलते हैं। इसको बोलते हैं बेसल सेल, जिसको हम सस्पेंसर इनिशियल बोलते हैं। तो अपना जो एम्ब्रियोनल इनिशियल है ये कितना डिवीजन करेगा तब जाके एक ऑक्टेंट एम्ब्रियो बने। तो ये देखो, ये जो एम्ब्रियोनल इनिशियल है, ओके, ये कितनी बार डिवाइड होगा, ये एक बार माइटोसिस करेगा, वन माइटोसिस, तो ये ऐसे दो सेल्स बनाता है, ठीक है। फिर ये सेकंड माइटोसिस करेगा तो ये ऐसे चार सेल्स बनाता है, और फिर ये थर्ड माइटोसिस करेगा तो ये ऐसे आठ सेल्स, मतलब ऐसे सेल्स एक दो ऐसे आठ सेल्स बनाता है, ऑक्टेंट एम्ब्रियो। तो आफ्टर थ्री सक्सेसिव, ये देखो after three successive mitotic divisions we get octant embryo in embryonal initial. मैं इसकी बात कर रही हूँ, ये टर्मिनल सेल फॉलो करो, देखो ये वाला, ये वाला फॉलो करो जिसको मैं सर्कल कर रही हूँ। ये फर्स्ट माइटोसिस हुआ, ये सेकंड माइटोसिस हुआ और यहाँ पे थर्ड माइटोसिस हुआ, तब जाके आपका ये ऑक्टेंट स्टेज बना। Okay, next question, identify the correct statement regarding lipids. Okay, अब लिपिड्स के बारे में क्या पूछा गया है? Lipids are nothing but liquid fatty acids. Okay, तो palmitic acid and stearic acid show presence of double bond. अब हमने क्या पढ़ा है, लिपिड्स में दो टाइप के फैटी एसिड होते हैं, saturated fatty acid, unsaturated fatty acid, ठीक है। तो सैचुरेटेड फैटी एसिड का एग्जांपल है palmitic acid, stearic acid. Unsaturated fatty acid का एग्जांपल है oleic acid and linoleic acid. तो पाल्मिटिक और स्टीयरिक सैचुरेटेड फैटी एसिड है, तो इसमें डबल बॉन्ड देखने को मिलेगा क्या? नो, सैचुरेटेड यानी single bond. Palmitic and stearic are examples of unsaturated fatty acid. No. Oleic and linoleic are example of saturated fatty acids. No. Palmitic and stearic are found in all plants and animal, examples of saturated fatty acid. Only option number D is our right statement. Yes. Next question. Based on the statements, choose the correct option given below. अब यहाँ पे आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, तो आपको इनमें से करेक्ट ऑप्शन ढूंढ के निकालने हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन है Western Ghats show great ecosystem diversity than Rann of Kutch. तो बताओ क्या आएगा इसमें से? आपको वेस्टर्न घाट्स में बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है ऑब्वियसली, क्योंकि रन ऑफ कच्छ तो एक डेजर्ट एरिया है। Ladakh also shows high level of ecosystem diversity. Ladakh is an extremely cold region, यहाँ पे आपको ज्यादा डाइवर्सिटी देखने को नहीं मिलती है, it is a polar region. So statement 1 is right but statement 2 is incorrect. So option number B is the right answer. यहाँ तक सबको समझ में आया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। The male gametes in angiosperms are. अब बताओ इस क्वेश्चन में हमको क्या पूछा गया है कि हमारे एंजियोस्पर्म्स में जो मेल गैमेट्स होते हैं उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी गई है। सो, अपने मेल गैमेट्स के पास फ्लैजेला होता है क्या? चलो ड्रॉ कर लेते हैं फटाक से। ये अपना पोलन ग्रेन है, ये अपना न्यूक्लियस है, फिर इसमें जब माइटोसिस हुआ तो यहाँ पे आपको मिला एक वेजिटेटिव सेल, एक जर्मिनेटिव सेल, जनरेटिव सेल। फिर ये जनरेटिव सेल में जब माइटोसिस होता है तो हमको मिलते हैं दो मेल गैमेट्स। नाउ क्या ये मेल गैमेट्स मोटाइल है? No, they are non motile. क्या इनके पास फ्लैजेला है? They don't have any flagella. ऐसे टेल दिख रहा है क्या इनके पास? No, they don't have multiflagella, they don't have biflagella, they don't have the the male gametes in angiosperms are non flagellate, multiflagellate, biflagellate, uniflagellate. Sorry, so ये नॉन फ्लैजेलेट होते हैं, मल्टी बाय या यूनी इनके पास कुछ नहीं होता है, they don't have any flagella. So option number A is the right answer. Next question, which one of the following symptoms is not observed in asthma? Okay, asthma में हमको कौन से कौन से सिम्टम्स देखने को मिलते हैं पहले वो देख लेते हैं, ठीक है। Difficulty in breathing, correct.
Constriction of bronchioles, correct. Sore throat and blood in mucus, asthma में म्यूकस में ब्लड देखने को मिलता है क्या? पीरियोडिक वीजिंग यानी टाइम टू टाइम छींक आना, yes. So only option number C is not observed, यानी कि म्यूकस में ब्लड नहीं आता क्योंकि अस्थमा में आपके ब्रोंकियोल्स जो होते हैं वो मतलब जो आपके एल्वियोलाई होते हैं वो सैक का फिल्ट्रेशन प्रॉब्लम हो जाता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस का प्रॉब्लम होता है। ब्लड इन म्यूकस हमको निमोनिया वगैरह वाले कंडीशन में देखने को मिलता है, so it is not an option for asthma, so this is the right answer. Next question, ये देखो अस्थमा में ब्लड कंस्ट्रिक्शन ऑफ ब्रोंकियोल्स होता है, म्यूकस बिल्डअप होता है बट ब्लड नहीं आता है, पीरियोडिक वीजिंग होती है, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग होती है, yes. Next question, match the following animals in column one with their respiratory surface in column two. अब ये भी आपके चैप्टर एट का क्वेश्चन है, जो चैप्टर एट में आपको टेबल दिया है ना स्टार्टिंग में फर्स्ट या सेकंड पेज पे, कौन से एनिमल्स कौन से सरफेस से रिस्पायर करते हैं, बस उसी को मैच करना है। तो चलो सबसे पहले हमको रेप्टाइल्स के बारे में पता है, रेप्टाइल्स कैसे रेस्पिरेशन करते हैं अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मदद से, यानी कि स्नेक का एग्जाम्पल ले लो। फिर उसके बाद प्रोटिस्टा कैसे रेस्पिरेशन करते हैं या न्यूट्स एंड टैडपोल्स कैसे रेस्पिरेशन करते हैं। देखो प्लेटी हेलमिन्थस यानी फ्लैटवर्म्स, फ्लैटवर्म्स कैसे रेस्पिरेशन करते हैं बॉडी सरफेस की मदद से। तो देखो इधर पे बी का ऑप्शन क्या आएगा, आंसर थ्री, और सी का ऑप्शन क्या आएगा, अच्छा सॉरी रेप्टाइल्स बोला है, सॉरी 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 रेप्टाइल्स में आंसर आएगा अपना four, lungs, they have lungs. ये देखो ये टेबल हमने पढ़ा था ना, रेप्टाइल्स लंग्स से रेस्पिरेशन करते हैं एंड प्लेटी हेलमिन्थस यानी कि अपने जो फ्लैटवर्म्स होते हैं वो कैसे रेस्पिरेशन करते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या बॉडी सरफेस की मदद से। और अपने जो न्यूट्स एंड टैडपोल्स है, ये देखो न्यूट एंड टैडपोल ये कैसे रेस्पिरेशन करते हैं, एक्सटर्नल गिल्स की मदद से। So option number C matches all the correct answer. Next question, ये टेबल इसलिए मैंने आपको लर्न करने बोला है। The enzyme that converts three P G A to two P G A in glycolysis is known as what? Glycolysis का सेकेंड लास्ट स्टेप है ये। आपने थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड को टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में कन्वर्ट किया, यानी कि कुछ ऐसा कंपाउंड था इसके थर्ड कार्बन पे फॉस्फेट था, इसको आपने कन्वर्ट कर दिया सेकेंड कार्बन पे, आपने सिर्फ फॉस्फेट की पोजीशन चेंज की, यानी कि आपने म्यूटेशन किया। तो इधर पे एंजाइम कौन सा आएगा, फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज, क्योंकि आप सिर्फ फॉस्फोरस की म्यूटेशन चेंज, पोजीशन चेंज कर रहे हो। ये देखो थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से टू फॉस्फोग्लिसरेट्स बना रहे हो, so this is phosphoglycerate mutase. Next question, select the wrong pair. Mismatch मतलब क्या होता है, आपको रॉन्ग पेयर ढूंढना है। सीमेन अल्कलाइन होता है, करेक्ट, सीमेन यानी कि male reproductive fluid, so this is a true statement. Prostatic fluid जो प्रोस्टेट ग्लैंड से निकलता है वो थोड़ा सा एसिडिक होता है क्योंकि उसके अंदर एसिड फॉस्फेटेज और सिट्रिक एसिड होते हैं, this is also correct. Seminal fluid is alkaline in nature, this is also correct. Secretion of Cowper's gland, Cowper's gland का नाम क्या है, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, ये अपना लुब्रिकेटिंग फ्लूइड है और लुब्रिकेंट जो होता है ये थोड़ा सा अल्कलाइन होता है, it is not acidic but it is alkaline in nature. So option number D आपका रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि इधर पे क्या आएगा, अल्कलाइन आएगा। ओके नेक्स्ट, ये देखो bulbo urethral gland, prostate gland से एसिड रिलीज होता है और कॉपर्स ग्लैंड से अल्कलाइन फ्लूइड सिक्रीट होता है। Okay next question, any random fluctuation in allele frequency by pure chance is called as what? यानी कि रैंडमली अचानक से किसी नेचुरल डिजास्टर के वजह से कोई अलील फ्रीक्वेंसी में चेंजेस हुए या कोई पर्टिकुलर स्पीशीज गायब हो गई तो उसको हम क्या बोलते हैं? Any random fluctuation in allele frequency by chance, by chance, हाँ, by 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 pure chance is called as what? It is called as genetic drift. Okay, ये स्मॉल आइसोलेटेड पॉपुलेशन में देखने मिलता है। Next question, the recombinant protein factor 9 is used for the treatment of. Okay, अब इधर पे देखो रिकॉम्बिनेंट वर्ड यूज किया है, यानी कि अपने चैप्टर नंबर 12 का क्वेश्चन है। यस, आपको एक टेबल दिया गया था कि कौन से कौन से पर्टिकुलर डिसऑर्डर्स हम ट्रीट कर सकते हैं, कौन से कौन से प्रोटीन प्रोडक्शन की मदद से या कौन से कौन से न्यू प्रोडक्ट्स की मदद से। तो ट्रांसजेनेसिस या रिकॉम्बिनेशन की मदद से हम फैक्टर 9 की मदद से कौन सा डिसऑर्डर ट्रीट करते हैं? हीमोफीलिया बी, और फैक्टर 8 की मदद से हीमोफीलिया ए। यस एवरीबॉडी, कैसे याद रख सकते हो? एट, एट का स्पेलिंग बोलते टाइम ए, ये हिंदी का जो ए होता है और ये ए दोनों साउंड करने में सिमिलर है, इसीलिए आप ऐसे याद रख सकते हो। 8 से ए ट्रीट होता है और 9 से हीमोफीलिया बी ट्रीट होता है। Factor 9 is nothing but your clotting factors. Okay, next question, based on the statements choose the correct option. पहला स्टेटमेंट क्या है? Many herbs and shrubs on forest floors do not grow at all because they are overshadowed by tall trees. ये तो गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि हमने पढ़ा है जो छोटे छोटे ट्रीज होते हैं ये बड़े ही बड़े बड़े ट्रीज से ब्लॉक हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सनलाइट इनको मिलता है तो ये थोड़ी थोड़ी ग्रोथ दिखाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल भी ग्रो नहीं होते। तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। Okay, for animals seasonal variations in high in sorry in light intensity and duration are clues for the reproductive and migratory activities. यानी कि जब मौसम में बदलाव होते हैं तो एनिमल्स को पता चलता है कि उनके रिप्रोडक्शन करने का या उनके माइग्रेट होने का टाइम आ गया है। So this is the right statement. Option 1 is wrong but option 2 is correct. So answer B is the right answer. Next question, the blood reports of a patient indicated elevated levels of creatinine. Okay, एक पेशेंट का जब हमने ब्लड रिपोर्ट टेस्ट किया तो उसमें हमको क्या देखने को मिला कि उस पेशेंट के यूरिन में या ब्लड में क्रिएटिनिन का लेवल 1.92 से ज़्यादा हो गया है। यह आपके क्लास 11th एक्सक्रीशन चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है, एक्सक्रीशन। तो ऐसे में और वो पर्सन ओलिगोयूरिया से सफ़र कर रहा है। ओलिगोयूरिया क्या होता है? यानी कि लेस यूरिन, या जिसको हम बोल सकते हैं scanty urine in a day. तो वो कौन से डिजीज से सफ़र कर रहा है? ओलिगोयूरिया आया मतलब समझ जाने का we are talking about acute renal failure, क्योंकि आपको 11th स्टैंडर्ड में ऐसा कुछ तो do you know वाला बॉक्स दिया था, उसमें हमने क्रिएटिनिन टेस्ट में देखा था कि आपका रिजल्ट यानी कि 1.92 किसी पेशेंट का क्रिएटिनिन लेवल आया है। नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है? मेल्स के लिए 1.4 से 0.6 से 1.4 और फीमेल के लिए 0.6 से 1.2, बट दोनों से भी ज़्यादा क्रिएटिनिन अगर पाया गया है यानी कि किडनी प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रही है। Next question, find given below are the two statements और हमको इसमें से करेक्ट आंसर ढूंढना है। ओके, तो to illustrate the law of independent assortment, law of independent assortment मतलब अपना थर्ड लॉ, मेंडल का थर्ड लॉ, और डायहाइब्रिड क्रॉस इज एसेंशियल, ये हमने पढ़ा था कि थर्ड लॉ के लिए डायहाइब्रिड क्रॉस होता है। This is correct statement. To illustrate the law of dominance, ये अपना फर्स्ट लॉ है, तो इसके लिए हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस भी यूज कर सकते हैं, डायहाइब्रिड क्रॉस भी यूज कर सकते हैं, ये भी ट्रू स्टेटमेंट है। So both the statements are correct. Yes, next question.
Pituitary gland is lodged in dash bone of cranium. Pituitary gland हमको कहाँ देखने को मिलती है? हमने पढ़ा है हमारे हाइपोथैलेमस से ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड निकलती है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड हमारे चीक बोन में होती है। ये ऐसी स्पॉन्जी स्पॉन्जी बोन होती है ना, तो ये पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पर, कौन सी बोन में लटकती हुई देखी गई है? ये इस बोन को हम क्या बोलते हैं? चीक बोन, या इसका दूसरा नाम क्या है? स्पिनॉइड बोन। देखो आपको थियोरी में दिया गया है, it is found lodged in a depression called sella turcica of sphenoid bone. Okay, next question, identify the correct statement regarding DNA polymerase used in PCR. तो यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ के बताना है regarding DNA polymerase in polymerase chain reaction. DNA polymerase का काम क्या होता है? पीसीआर में हम कौन सा पॉलीमरेज यूज करते हैं? DNA Taq, Taq DNA polymerase, यानी थर्मस एक्वेटिकस, जो हाई टेम्परेचर में भी सर्वाइव करता है। Okay, it is thermophile. Okay, so it is used to join the DNA fragments. ना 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 ना, ज्वाइनिंग करने का काम लाइगेज का होता है। So option A is wrong. Okay, it is isolated from virus, no, ये बैक्टीरिया से लिया गया है, थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से लिया गया है। It separates the two strands of desired DNA, no, ये सेपरेशन करने का भी काम नहीं करता, वो हम हीटिंग से करते हैं, डीनेचुरेशन से। It is thermostable, active at higher temperature. So only option number D is right answer. Next question, out of 38 ATP molecules produced in aerobic respiration, how many ATP are produced through ETS during oxidation of pyruvic acid? देखो आपका जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, ये अपने क्लास इलेवेंथ का रेस्पिरेशन वाला चैप्टर है। ओके, सो हमारा जो 38 एटीपी मॉलिक्यूल्स फॉर्म हुआ है उसमें से ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेटिव पाथवे से कितने एटीपी मॉलिक्यूल्स बनते हैं? देखो आपके टेक्स्ट बुक में ये टेबल दिया गया है, आपको ये वाला पार्ट पूछा गया है, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। ठीक है, पायरुविक एसिड का जब हमने ऑक्सीडेशन किया तो कितने एटीपीज मिले? यहाँ पर ये देखो आपको ग्लाइको, इधर देखो oxidative pathway in ETS, through ETS. Okay, so यहाँ पर आपको कितने आ, ये मिल रहे हैं, क्या बोलते हैं उसको, कितने एटीपी मॉलिक्यूल्स फॉर्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं? यस, ग्लाइकोलिसिस नहीं आएगा इधर पे, आपका पायरुवेट आएगा और आपका क्रेब्स साइकिल आएगा, क्योंकि फ्रॉम पायरुविक एसिड बोला है ना, तो ये और ये क्रेब्स साइकिल और पायरुविक एसिड यानी लिंक रिएक्शन आएगा। तो ये प्लस ये टोटल कितने एटीपी मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो रहे हैं? 28 एटीपी मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो रहा है। Is this correct everybody? हमको ये वाला काउंट नहीं करना है, ये देखो इधर ये जो 24 दिया ये काउंट नहीं करना है, because इस 24 में आपका ये 2 ऐड किया है, तो ये सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन है, हमको सिर्फ ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन बोला है। ये देखो ऑक्सीडेशन पूछा है, तो लिंक रिएक्शन में 6 एटीपी बन रहे हैं और क्रेब्स साइकिल में 6 एटीपी बन रहे हैं, ये मिला के अपना 28 एटीपी हो रहा है। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, इसके लिए आपको ये टेबल याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इसमें से आपको राइट आंसर ढूंढने हैं। During human evolution opposable thumb developed. जब ह्यूमंस का एवोल्यूशन हो रहा था तो उनका ये जो थंब है, ये थंब अपोजिट डायरेक्शन में काम करना स्टार्ट हुआ। So this is the true statement. During evolution pelvic girdle became broader. Females बर्थ देने लगे, तो जिसकी वजह से उनका पेल्विक गर्डल थोड़ा सा और ब्रॉड हो गया। So both the statements over here are correct. So option number A is the right answer. Next question, the similarity between DNA and RNA is that both are dash. तो डीएनए और आरएनए के बीच में क्या सिमिलर है? क्या उनके पास सिमिलर पिरिमिडीन होते हैं? पहले तो हम लिख लेते हैं प्यूरिन कौन कौन सा है। ऑल गॉड्स आर प्योर, यानी adenine and guanine, all gods are pure, यानी ये प्यूरिन्स है। और पिरिमिडीन में क्या आएगा? Guanine, cytosine, sorry cytosine, thymine and uracil, ये अपने पिरिमिडीन्स है। तो डीएनए के पास ए जी सी टी होता है और आरएनए के पास ए जी सी और यू होता है। ये डीएनए का पिरिमिडीन है, ये आरएनए का पिरिमिडीन है, ये डीएनए का प्यूरिन है, ये आरएनए का प्यूरिन है। तो दोनों में प्यूरिन्स कॉमन है। इनके पास सिमिलर पिरिमिडीन नहीं होता, but they have similar purine. इनकी शुगर भी अलग होती है। डीएनए के पास कौन सी शुगर होती है? डीऑक्सीराइबोज। और आरएनए के पास कौन सी शुगर होती है? Ribose sugar. So option B भी रॉन्ग, ए भी रॉन्ग। डीएनए सिर्फ डबल स्ट्रैंडेड होता है, आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। So only option number D is the right answer. Next question, thoracolumbar outflow consist of dash pairs of sympathetic ganglia. Thoracolumbar outflow मतलब क्या होता है? आपके स्पाइनल कॉर्ड के थोरेसिक रीजन से जो नर्व्स निकलती हैं, लंबार रीजन तक जो जाती हैं, ये आउट, ये नर्व्स कितनी हैं, मतलब ये कितने टोटल पेयर ऑफ नर्व्स हैं जो हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बनाते हैं। हमने पढ़ा था पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम आपका क्रेनियम और सेक्रल रीजन से निकला निकलता है, इसीलिए उसको क्रेनियो सेक्रल बोलते हैं। बट अपना सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम थोरेसिक और लंबार रीजन से निकलता है, तो इसको हम सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बोलते हैं। तो यहाँ से टोटल 22 पेयर्स ऑफ नर्व्स निकलते हैं। यस एवरीबॉडी, ये देखो, it consist of total 22 pairs. Next question, which hormone stimulates formation of adventitious as well as lateral roots? Root development के लिए कौन सा हार्मोन फेमस है जो सबसे फर्स्ट हार्मोन डिस्कस डिस्कवर हुआ था? सबसे पहला प्लांट हार्मोन कौन सा डिस्कवर हुआ था? एफ डब्ल्यू वेंट ने किया था। चलो अभी इतना हिंट दे दिया है मैंने आपको, बताओ फटाफट से। Auxins, auxins help in development of adventitious and lateral roots. ये देखो, it stimulates formation of adventitious and lateral roots. इसलिए मैं बोल रही हूँ बच्चों, जो अभी भी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो वन शॉट देखकर आपका टॉपिक कवर हो जाएगा, एमसीक्यू सॉल्व करके आपका टॉपिक कवर हो जाएगा। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ आपको टेक्स्ट बुक रीड करने से ही आएंगी। इसीलिए प्लीज़ अपने मन से ये गलतफहमी निकाल दो कि एक महीने में पढ़ के आप 90 प्लस परसेंटाइल ला सकते हो। नो, हाँ, अगर आप मतलब ऐसा नामुमकिन है ऐसा नहीं है, पॉसिबिलिटी है, you can still score above 90 percentile, but अगर आप दिन में 14 से 15 घंटा पढ़ते हो तो, क्योंकि सिर्फ ऊपर ऊपर से रीडिंग करके आप सीईटी क्रैक नहीं कर सकते। बोर्ड्स में आप आंसर ठोक सकते हो, बट सीईटी में आपको एग्जैक्ट आंसर पता होना चाहिए। येस तो येस, नो तो नो, उसमें आगे पीछे कुछ नहीं चलता है। सो इसीलिए थरो रीडिंग यानी अच्छे से रीडिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। Next question, which of the following pair of organs or tissues is formed by squamous epithelium? Okay, squamous epithelium से कौन कौन से ऑर्गन बने? ट्रैकिया सीलिएटेड एपिथेलियम से बनता है, एपिकार्डियम स्क्वैमस एपिथेलियम से, सो ये नहीं आएगा।
मायोकार्डियम कार्डियक मसल से बना है, फाइब्रस एपिकार्डियम स्क्वेमस एपिथेलियम से, ये भी नहीं आएगा क्योंकि इसमें एक अलग है। ट्रैकिया सीलिएटेड एपिथेलियम से बना है और एल्वियोलस स्क्वेमस एपिथेलियम से, ये भी नहीं आएगा क्योंकि इसमें ये वाला अलग है। एल्वियोलस स्क्वेमस एपिथेलियम से बना है और सीरस पेरिकार्डियम भी स्क्वेमस एपिथेलियम से बना है। स्क्वेमस एपिथेलियम यानी square shape, square, square shaped epithelial cells. Option number A is right. सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में दोनों सेम है। Next question, Who among the following has suggested the operon concept for transcriptional control of gene regulation? Operon concept हमको किसने दिया, फटाफट से बताओ। मीसलसन एंड स्टाल ने प्रूव किया semi conservative replication of DNA. Nirenberg and Matthee ने आर्टिफिशियल आरएनए बनाया और जेनेटिक कोड का डिक्शनरी देने में हेल्प की, ठीक है। वॉटसन एंड क्रिक ने डीएनए का डबल हेलिकल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर हमको बताया कि ये ऐसा हो सकता है, बट जेकब एंड मोनॉड ने हमको जीन रेगुलेशन यानी कि लैक ओपेरॉन का कॉन्सेप्ट दिया। So option number B is the right answer. Next question, which one of the following is not an example of extinction due to over exploitation by human? Okay, तो इसमें से कौन सा एग्जाम्पल ओवर एक्सप्लॉयटेशन का नहीं है, बताओ। डोडो बर्ड ओवर एक्सप्लॉयटेशन का एग्जाम्पल है, पैसेंजर पिजन ओवर एक्सप्लॉयटेशन का है, स्टेलर सी का ओवर एक्सप्लॉयटेशन का है, डायनासोर्स को एक्सटिंक्शन का एग्जाम्पल है। सो थियोरी में आपको दिया गया, it is not an example of over exploitation. Is this clear? Question, enzyme pepsin secreted in stomach shows highest activity at an optimum pH of dash. तो हमने दो एंजाइम्स के बारे में पढ़ा था, एक ट्रिप्सिन और एक पेप्सिन, दोनों स्टमक में काम करती है। ओके, मतलब दोनों डाइजेशन में काम करती है, एक ट्रिप्सिन और एक पेप्सिन, बट दोनों का पीएच एब्सोल्युटली अलग है। ट्रिप्सिन के लिए पीएच चाहिए 9 और पेप्सिन के लिए पीएच चाहिए 2। सो करेक्ट आंसर क्या आएगा अपना? ऑप्शन नंबर सी। ये देखो, पेप्सिन एंजाइम कब एक्टिवेट होती है? एचसीएल की वजह से, जब उसका पीएच एकदम एसिडिक हो जाता है। Next question, number of autosomes present in secondary oocyte in human beings. Secondary oocyte कैसे बनता है बेटा? ये अपना प्राइमरी oocyte है, ठीक है, ये डिप्लॉइड होता है, दिस इज प्राइमरी oocyte. फिर इसमें मियोसिस 1 होता है, तो इसके वजह से आपको मिलता है सेकेंडरी oocyte और यहाँ पे मिलता है आपको फर्स्ट, फर्स्ट पोलार बॉडी। सो ये भी हेप्लॉइड होता है, ये भी हेप्लॉइड होता है। सो सेकेंडरी oocyte आपका हेप्लॉइड है। हेप्लॉइड में 22 ऑटोसोम्स होते हैं और एक सेक्स क्रोमोसोम होता है, ठीक है। सो ऑटोसोम्स कितने हैं इसके पास, क्योंकि हेप्लॉइड है ना, हाफ हो जाते हैं गैमेट्स, तो हेप्लॉइड में 22 ऑटोसोम्स होते हैं और एक सेक्स क्रोमोसोम होता है। ओके, ये एक सेक्स क्रोमोसोम होता है। So option number A is the right answer. Next question, renin is secreted by which cells? देखो अब यहाँ पे आपको सारे के सारे ऑप्शंस कौन से दिखाई दे रहे हैं? चैप्टर अपना एक्सक्रीशन वाला चैप्टर, यानी कि क्लास इलेवेंथ का किडनी वाला चैप्टर जो है उसका रेनिन यूज किया है। आपको ये एनहांसमेंट ऑफ फूड प्रोडक्शन वाला रेनिन नहीं है, यानी लैक्टोज को जो ब्रेक डाउन करता है एनिमल्स के स्टमक में जो मिलता है उस रेनिन की बात नहीं कर रहे हैं हम। ये रेनिन क्या कर, ये रेनिन कहाँ से बन रहा है? किडनी में बन रहा है, आपका ब्लड प्रेशर मेंटेन करने के लिए, आयन कॉन्सेंट्रेशन बैलेंस करने के लिए। So it is secreted by juxta glomerular apparatus cells. ये देखो इधर दिया है जे जी ए, यानी juxta glomerular apparatus cells release renin whenever blood supply to afferent arteriole decreases, यानी कि जब भी आपका ब्लड प्रेशर चेंज होता है तो जे जी ए सेल्स जो है ये रेनिन सेक्रीट करते हैं और रेनिन बाकी का पूरा ब्लड प्रेशर का पाथवे कंट्रोल करता है। Next question, blood group which shows presence of antibody A and antibody B in plasma and absence of any antigen is which blood group. देखो एंटीजन, एंटीजन की वजह से पता चलता है कि अपना ब्लड ग्रुप कौन सा है। अगर एक भी एंटीजन नहीं है यानी कि ब्लड ग्रुप कौन सा है, जीरो ब्लड ग्रुप, यानी कि ओ ब्लड ग्रुप। तो एक भी एंटीजन नहीं है बट दोनों एंटीबॉडीज प्रेजेंट है। सो इस टाइप के ब्लड ग्रुप को हम बोलेंगे ओ। सीधा सीधा टेबल आपको दिया गया है। ओ ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन एक भी प्रेजेंट नहीं होता बट एंटीबॉडीज दोनों होती है। ठीक है, next question, this is the last question of today's session. Come on everybody, buck up. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, मेरा फेवरेट क्वेश्चन है। Following are the accessory ducts in human male reproductive system except. तो इसमें से कौन सी डक्ट एक्सेसरी डक्ट नहीं है ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, बताओ। देखो यूरेथ्रा जो पीनस के अंदर प्रेजेंट होती है जहां से यूरिन पास होता है, so this is a accessory duct. Rete testis accessory duct है क्योंकि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से कनेक्ट होकर ये वेब लाइक स्ट्रक्चर बनाती है। Ejaculatory duct is also your accessory duct, but inguinal canal is not your accessory duct क्योंकि इंग्विनल कैनाल से आपका टेस्टिस जो है वो स्क्रोटम में आता है ड्यूरिंग अर्ली फीटल लाइफ। तो it is not an accessory duct, it is a part of your body organ. Okay, so option number B is the right answer. तो फटाफट से सब लोग अपने मार्क्स जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ एंड आई होप कि अब तक आपने अपने सीईटी की प्रिपरेशन को सीरियस ले लिया है। बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन है कि मैम हम आ, हमारे मार्क्स जो हैं वो थर्टी से फोर्टी के बीच में ही अटक रहे हैं, थर्टी से फोर्टी से ज़्यादा हम मार्क्स कैसे इंक्रीज करें। तो इसका एक ही सोल्यूशन है, आपको टेक्स्ट बुक रीडिंग करने की ज़रूरत है। आपके कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हैं तो आप थर्टी थर्टी फाइव मार्क्स आराम से लेकर आ जाओगे, but if you want to increase your marks, अगर आप फोर्टी फाइव प्लस जाना चाहते हो तो बायोलॉजी में दूसरा कोई सोल्यूशन नहीं है, only one solution, you have to start reading text book. Text book reading करना स्टार्ट करो, स्टार्ट करो, स्टार्ट करो, that's the only solution for your improvement in marks. Okay, और उसके साथ साथ हमारा जो ऑफलाइन कोचिंग सेंटर है gyanlab ट्यूटोरियल, यहाँ पे क्लास इलेवेंथ के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, सीट्स आर फिलिंग फास्ट, सो जल्दी जल्दी इस नंबर पे व्हाट्सएप करो अगर आप ऑफलाइन कोचिंग लेना चाहते हो और वो भी एकदम मिनिमम प्राइस में। So to know the fee structure और सब कुछ जानने के लिए इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और आपको क्लासेस विजिट करना है तो आप क्लास भी विजिट कर सकते हैं। क्लास मुंबई में वडाला रीजन में लोकेटेड है। सो स्टूडेंट्स जो मुंबई में रहते हैं, वडाला, दादर, सायन, माटुंगा में रहते हैं, सिर्फ उन बच्चों के लिए ये क्लास पॉसिबल है आना, बाकी के बच्चे यहाँ पर नहीं आ सकते क्योंकि डिस्टेंस इशू हो जाएगा। तो फटाफट से सारे के सारे बच्चों के साथ इसके शेयर करो। क्लास इलेवेंथ का एडमिशन स्टार्ट हो चुका है, उनका बेस एकदम स्ट्रांग होगा तभी जाके उनकी नीट और सीईटी की प्रिपरेशन अच्छे से हो पाएगी। तो share this with as many students as possible. और एनसीईआरटी वाले चैनल पे भी आपको एक दो दिन में पीवाईक्यूज की वीडियो मिल जाएगी। तो फटाफट से जाओ, नीट 2022 की प्रिपरेशन करनी है तो जल्दी जल्दी एनसीईआरटी की चैनल फॉलो करो, gyanlab एनसीईआरटी। और सारे नोटिफिकेशंस और अपडेट्स के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, gyanlab एपी। इसके अलावा हमारी जो वेबसाइट है वो भी रेडी हो चुकी है। वेबसाइट का नाम है gyanlabap.com और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। It is absolutely free of cost. यहाँ पे आपको MHTCET 2021 के सारे के सारे शिफ्ट वाइज पीसीबी और पीसीएम के नोट्स मिल जाएंगे। आपको करना क्या है, गूगल पे जाना है, gyanlabap.com सर्च करना है, नोट सेक्शन में जाना है और वहां से आप पीसीबी या पीसीएम के सारे shift wise question papers download कर सकते हो विद सोल्यूशन। तो देर किस बात की है, फटाफट से जाओ और वेबसाइट चेक करो और आप अपना रिव्यूज भी दे सकते हो वेबसाइट पे। उसके अलावा आपके लिए ये जो एंटरटेनमेंट वाली चैनल है, जल्दी से इसके मेंबर बन जाओ ताकि आपका एंटरटेनमेंट भी मिस ना हो। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। जल्द ही आपको इस शिफ्ट का पार्ट टू भी मिलेगा, बट उसके पहले क्या करना है आपको भी पता है। एनसीईआरटी वाली चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने मार्क्स कमेंट करो, तभी आपको पार्ट टू की वीडियो मिलेगी। मार्क्स कमेंट नहीं करोगे तो पार्ट टू की वीडियो नहीं मिलेगी। ओके, और चलो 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 आलसपन बंद करो, पढ़ना स्टार्ट करो। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करो, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करो। फटाफट सीईटी एग्जाम के पहले अपने को वन लाख सब्सक्राइबर्स तक काउंट पहुंचाना है और आपके लिए वन शॉट सीरीज लाने के लिए भी हम टाइम टेबल प्लान कर रहे हैं। बट जल्दी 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 चैनल को शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ये फ्री एजुकेशन पहुंचना चाहिए। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। Bye bye everybody, stay tuned, thank you, see you soon and please start studying because remember, अभी नहीं तो बाकी तुम लोग स्मार्ट हो। All the best.